अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, आप सबका मेरे चैनल पर वापस से स्वागत है। गोल्ड प्राइसेस 2514, 2513 के आसपास चल रहे हैं। Almost at the lowest point of the day जो है गोल्ड काम कर रहा है। कल गोल्ड ने हाई बनाया, इनफैक्ट आज सुबह का ही हाई है 2527, 2528 डॉलर के आसपास, और अभी 4 घंटे में ही गोल्ड 14-15 डॉलर डाउन होके 2514 डॉलर के आसपास कारोबार कर रहा है। ध्यान रखिएगा, इस हफ्ते कोर पीसी इंडेक्स का डेटा है फ्राइडे, तो एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट डेटा है। कल, कल भी डेटा आएगा जीडीपी का और अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स का। आज कोई मेजर डेटा नहीं है, आज सिर्फ एक एफओएमसी मेंबर की स्पीच है। कुछ भी अगर ख़ास रहेगा तो मैं अपने Whatsapp channel और Telegram channel पे आपको बता दूंगा। अभी फ़िलहाल 2514 डॉलर के आसपास चल रहा है। कल गोल्ड पॉजिटिव जोन में आ गया था, तो इसलिए आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट क्या है देखते हैं। आज का सपोर्ट है 2500 डॉलर का, रेजिस्टेंस है आज का 2530 डॉलर का। ट्रेंड पॉजिटिव है तो रखिएगा ख्याल। 2500 डॉलर के नीचे जाता है और सस्टेन करता है तो एक अच्छी वीकनेस देखने को मिल सकती है गोल्ड के अंदर। सिल्वर पे आते हैं। एक बहुत ही छोटी रेंज में सिल्वर का जो है बिजनेस, <laughs> सिल्वर थोड़ा सा ट्रेडिंग कर रहा है 30.10 से लेके 29.70 तक। पूरा मंडे से लेके अभी तक एक चालीस सेंट की जोन में ही काम कर रहा है मोर और लेस। तो आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट क्या है देख लेते हैं। आज का सपोर्ट है 29.50 का, रेजिस्टेंस है आज का तीस डॉलर बीस सेंट का। ट्रेंड इसका भी पॉजिटिव बरकरार है, बट अगर सपोर्ट निकलता है और सस्टेन होता है सिल्वर उसके नीचे तो फिर सिल्वर को प्रॉब्लम हो सकती है। चलते हैं क्रूड ऑयल की तरफ। यह है क्रूड ऑयल। कल के लेवल आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रहे होंगे। सपोर्ट ब्रीच हो चुका है ऑलमोस्ट 75.50 ऑलमोस्ट आ चुका है, तो ट्रेंड पॉजिटिव से निकल के अब फ्लैट जोन में आ गया है। We will have to wait to breach the another support and that is 74.70। Resistance है आज का 77 डॉलर का। ट्रेंड हो चुका है इसका फ्रॉम पॉजिटिव टू फ्लैट। अगर 74.70 के नीचे निकलता है और सस्टेन करता है तो फिर 73 डॉलर तक जा सकता है। 77 डॉलर के ऊपर वापस से 80 डॉलर की तरफ जाने की कोशिश करेगा। चलते हैं Forex मार्केट की तरफ। सबसे पहले देखेंगे यूरो को।
यह यूरो 1165 के आसपास चल रहा है। ऑलमोस्ट सपोर्ट्स ब्रीच होने वाले हैं इसके। सपोर्ट है ये 1145 का, रेजिस्टेंस है आज का 1200 का। ट्रेंड फ्लैट है इसका, बट अगर सपोर्ट ब्रीच होता है और सस्टेन उसके नीचे होता है तो फिर इशू आ सकते हैं बायर्स के लिए और फिर 1100 की तरफ यूरो जा सकता है। अब चलते हैं ब्रिटिश पाउंड की तरफ। 3245 के आसपास चल रहा है। आज का सपोर्ट है 3190 का, रेजिस्टेंस है आज का 3300 का। ट्रेंड इसका पॉजिटिव ही है, लेकिन अगर सपोर्ट ब्रेक होता है और उसके नीचे सस्टेन होता है तो फिर 3150 की तरफ पाउंड जा सकता है। क्रिप्टो करेंसीज की तरफ चलते हैं। सबसे पहले देखेंगे बिटकॉइन को। 61,500 हमारा सपोर्ट था, यानी कि ये 61,500 के नीचे 58,000 तक के लोज बने, यानी कि 3,500 डॉलर की गेन्स। तो आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट देखें। आज का सपोर्ट है 58,200 डॉलर का, रेजिस्टेंस है 61,500 डॉलर का। ट्रेंड है इसका वीक, तो रखिएगा ख्याल। एथेरियम की तरफ चलते हैं। 2470 डॉलर के आसपास चल रहा है ये भी। 2650 डॉलर का सपोर्ट था कल हमारा, यानी कि ये 2650 से लेके तकरीबन 2400 डॉलर तक ऑलमोस्ट 10% की गेन्स हैं इसके अंदर, इवन मोर देन 10%। सपोर्ट है आज का 2410 डॉलर का, रेजिस्टेंस है 2650 डॉलर का। ट्रेंड है वीक, तो रखिएगा ख्याल। paid signals की जानकारी और Market Commentary की जानकारी के लिए आप मेरी टीम से ले सकते हैं, नंबर डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।